नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है टनुसरी एलेक्टोनिक्स में देखें मेरे पास यह सोनी का ओल्ड मोडल का स्टीरियो है जो कैसेट डालता था यह वाला देखिए इसका मोडल नमबर देखिए एकसर फोर नाइन डबॉल जिरो एकस ठीक है तो यह ताभी तो कैसेट त सकते हैं मैंने बोला ठीक है इसमें ब्लुटूथ हम लगा देंगे तो ब्लुटूथ का हम इसमें पैनल लगाएंगे ठीक है यह अच्छी तरह से अगर इसका लुक खराब होना नहीं चाहिए दिखने में ऐसा ही रहना चाहिए तो हमने बोला ठीक है ऐसा ही रहेगा तो हम इसमें लाइन देते हैं, देने के बाद हम चेक करेंगे, यह ठीक है, या कोई गरबर है, दीखिए हमने यह 12 बोल्ट का इधर connection लगा के रख दिया है, तो इसको हम पहले लाइन देके आपको दिखाते हैं, यह चालू है, कोई गरबर है, इसका डिस्प्ले कैसा आता है, वो भ जबा दिया, यह दिखिए, इसका डिस्प्ले में टेप लिखा रहा है, ठीक है, तो इसका यह दिखिए, बुल्यम कम ज्यादा हो रहा है, ठीक है, इसका mode है, बढ़िया से वर्क कर रहा है, तो इसको खोलते है, खोलने के बाद हम देखते है, इसमें audio, connection, supply वागरा, ठीक है की नहीं, इसमें पहले के speaker लगा के, इसके sound सुनते है, इसमें sound है की नहीं, या कोई घरबर है, बहुत पुरणा है यह, कम से कम इसका उमर हो गया, दस बारा साल तो हुई गया, 15 साल है, इसे हो गया है, दिखिए, ये radio sound भी आ रहा है, ठीक है, तो ये, इसका जो, इसका जो cassette का loader है, ये चलता नहीं है, बंध हो गया है, तो इसमें सिर्फ, ये FM का sound आता है, और कुछ ही नहीं आता है, इस CD तो यहाँ पे है नहीं, तो यहाँ पे CD का तरब से कोई cord वागरा लगाना पड़ता है, तब ये चलता है, ये tip, ठीक है, तो इसका जो इसमें लिखा है, सिल, मतला अब यहाँ से आप function को change कर सेपते है, बैंड है, ये अपना गाना change करने का next again है, ठीक है, और ये power button है, तो इसको खोलते है, और खोलना कैसा है, देखिए, इसको पहले बंद करते है, इसको आप ऐसे खीचोगे, तो दीन भर खुछे खीचेंगे नहीं आएंगे, तो इसको खीचना कैसा है, इसका जो handle है, ये वाला, इसको दबाएंग यहां पर एक lock होता है, देखिए, ये lock उपर आया है, फिर से ये नीचे जा रहा है, देखिए, ये निकल आया है, ये देखिए, और इसको खीचते है, खोल गया है, तो इसको खोलना ऐसे है, इसको खीचना है, ये देखिए, हमने इसको खीच लिया है, तो इसका देखिए, कानेकशन खीछने से फिर इसका इसका स्वकेट है या अलग हो जाता है तो यह system क्यों दिया है इसमें दिया हुआ गया आप अगर आपका कार अगर बाहर कहीं पर रखते हो अगर रखते हो तो इसका स्टेरी जो है आप खोल कार के घर में रख सकते हैं इसलिए रख सकते हैं पहले पहले जो जब भी एट ningala था तब गाडी से स्टेरियों गुम हो जाता था चोड़ी करके ले जाता था लोग इसलिए कमपानी यह सिष्टेम दिया था ठीके तो अक्सर अभी तो क्या होता है अभी तो स्टेरियो अगरा चोरी कम होता है याप है हमारे यहां तो नहीं होता है दुसरे शहर का बात में बोल ने सकता हो ठीक है तो हम इसको साइट कर देते हैं इसका जो कनेक्टर है इसको निकाल लेते है इसमें स्कुरू दिया हुआ है द और उसको कोपर कालग कर लते हैं और देखोदर है इसका कनेक्टर करें ऐगर निचे एक डाएगा और ऊपर एक आएगा ऐसे लगता है यह हो ठीके तो यह देखिए यह सब ईसमें इसमें चार स्पीकर लगा सकते हैं ये वाला और यह वाला है FMNT ना ठीक है तो इसको खोलते हैं खोलने के बाद आपको दिखाते हैं इसमें कैसा इसमें बोर्ड है इसका दोस्तों हमने इसका स्कुरू खोल दिया है यहाँ पर लिख्या भी देखिए इसका निविगेशन सब कुछ लिख्या हुआ है तो यह धक्कन इसका दोस्तों चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जुरूर कीजिए यह देखिए इसका कैसेट लोडर है कैसेट का मैकनिजम है मैकनि मतलब यह पोटो रिवर्स जो करता था इसके सेट को कैसेट को पलटना नहीं परता था आप एक साट बज गया खतम होगे दूसरे सेट अपन तो इसको की जो लोडर है इसको हम निकाल लेंगे कि देखे कितना बड़ा बोड़ है इसमें तो ठीक है तो पहले हम इसको निकाल लेते हैं कि यह दो स्कुरूर दिया हुआ है इधर एक और उस तरफ एक कि हमको क्या है इसका लुक बिगर ना नहीं है अच्छे से इसमें लगाना है बढ़िया करके लगा देना है इसका जैसा लुक है वीसा ही रखना होगा कस्टोमर ने बोला है इसमें जो हेड का कनेक्शन है इसको खोल देते हैं कि अच्छे कि अच्छे कि यह वाला हो गया कि बारा भूल्ट का सप्लाई कनेक्शन यह वाला कि देखिए इसमें देखिए बेल्ट इसका टूटा हुआ है कि तो इसको साइट कर देते हैं यह मैं कभी यह हमें अभी जुरूरत नहीं है तो हम इसका जो बोड है आपको अच्छे से दिखाते हैं देखिए बहुत पुरणा बोड़े से कार्बन हो गया है कितना पुरणा है देखिए इसका जो ओडियो इसी है देखिए वाला और यह रेडियो का ट्यूनर है तो इसको पहले इसमें हम सुचिंग वाला सप्लाई कनेक्शन इसमें कनेक्ट करेंगे और पहले हम इसमें जो हम पैनल लगाने वाले हैं उस पैनल को निकाल लेते हैं दोस्तों दोस्तों देखिए इधर यह जो दरवाजा है इसको भी खोलड़ा पड़ेगा और दरवाजा कैसे कुलते हैं इधर देखिए नदर आवո्क को खोल लेते हैं है फुलने के बाद हम यह जो पैनल है इसको हम terminals से इसको लगा लेते हैं i जो वधिया करके इसमें लगा देंगे तोपहले हम यह जो दरवाजा है इसको हमको को खोलना हो होगा है कि एक दूस्तों हमने इसका ध्रवाजा फोल दिया है है ऐसा वाला स्प्रिंग रहता है कि स्प्रिंग ऐसे स्प्रिंग ऐसे रहता है जो यह दर्वाजा ऐसे से अब जब भी आप स्क्रेट कैसे अंदर डाती हो तो यह ऐसे हो जाता है जब कैसे निकाल दे तो एसे निकल ऐसे हो जाता है कि यह इसका सिस्ट्रिम था तो स्टो ये जो पेनिल है ये तो हमेरा इस से अंदर नहीं जाता है दिखिये कि गीसे अंदर हमारा नहीं जाता है यह इसे करके बैठ चाशे से बैठता नहीं है लेकिन और यह काम कर सकते हैं इसको इस पैनल को इस तरह से आकर हम काट लेंगे ठीक है इस जो साइड है इसको हम काट देंगे काट देने के बाद ऐसे हो जाएगा तो ऐसे होने के बाद दिखिए यह अंदर भी अच्छे से जाता है दिखिए बड़िया से बैठता भी है एप खीक है ऐसे करके हम इसमें काटके लगा देंगे तब हमारा दिखेगे सारा दिखे से दिखे अश्य से दिखेंगे बिए और अच्छा भी लगेगा नियू ऐसे बैटता है अंदर में कि तो इसको ऊसे काट लेते हैं का कट लेने के इसको हम पहले काट लेते हैं, तो दोस्तों हमने इसका frontset खोल दिया है, खोलने के बाद हम इसमें जो Bluetooth का पैनल है, इसको हम यहाँ पे glow से चिपका देंगे, चिपका देने के बाद हम connection कैसे करते हो भी दिखाएंगे, इसमें बहुत कुछ हम change करने वाले हैं, चैनल पे बनी र नहीं है मैं इसको ग्लो देकर चिपका लेता हूं दोस्तों देखिए हमने इसको फिट कर लिया है यह देखिए इसका जो नौफ का जो लुक है हूं मैंने यहां पर बढ़िया से लगा दिया है एक वैसे कोई कमका नहीं है ऐसे शोप लगा रहेगा दिखने में अच्छा लग हमने इसका लुक नहीं भीगा रहा है ठीक है तो इसका हम अभी करने वाले हैं कनेक्शन कैसे कनेक्शन करेंगे आपको दिखाते हैं और एक-एक करके आपको शिखाएंगे भी ठीक है तब इस शीख पाएंगे अप लोग कि इसका जो लुक है इसको हमने वैसे ही रहने दिया लोग को खराय नहीं किया जिखिए अंस में एक-दम बढ़िया करके बैठा है को अ है क्या नहीं है तो इसका हम और करेंगे और कानेक्शन हम कैसे करेंगे हो हम आपको दिखाएंगे कि यह चैनल पर बने रही है दोस्तों इसमें थोड़ा समय लगेगा विडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा इसलिए आपको थोड़ा सबर करना होगा तो यह जो हेट का कनेक्शन है यह हमको ओडियो कनेक्शन में काम आएगा तो इस कनेक्शन से हम इसका जो audio connection है इसमें हम solding कर देंगे ठीक है यह बिकर नहीं जाएगा काम में आएगा और इसका supply जो है यह जो stand-by switch है इसको दबाने से ही यह on होना पड़ेगा वैसे connection करना होगा ठीक है इसको दबाएंगे तब यह on होगा इसको दबा देंगे बंद कर देंगे सारा कुछ बंद हो जाएगा ऐसा है इसमें connection करना है तो आपको धेरे रखना होगा ठीक है तो हम पहले connection कर लेते हैं एक एक करके चैनल पर बने रही है दोस्तों हमने जो बोला था हैट का connection हम इसमें लगा दिया है देखिए यह लेट रेट का वोडियो का connection हम नीचे से कर दिया है और यह वाना फाइप पोल का supply है तो यह पैनल का connection हमरा हो गया है अभी हम पैनल में supply देंगे इसके बाद पहले हम इसमें regulator supply बनाएंगे उसके बाद audio कहा से देंगे वह भी दिखाएंगे आपको चैनल पर बने रही है कर दो दो कि इसका स्कूर्व लगा लेते हैं पैनल का कर दो कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि अच्छ कि यह वारा पेनल फिट हो गया है कि अच्छ को है इसका स्विच यह दवा देते हैं अब तीक है अब बढ़िया से कि हो गया फिटिंग कि अब यह अब हम स्वरी अभी हम यह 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 मिसमें लगाएंगे कि अच्छ को बिठा देते हैं कि पीछे नाटे स्कुरू लगाते हैं उसके बाद इसमें हम अच्छ को लागा देंगे लग गया है कि अच्छ को आटा आटा बतान स्कुरू अure कि कर देते हैं पंप गाधी है अब हो कि घंन स्कुरू quería कहते हैं कि अच्छ को अच्छ बाटा है कि आगेज हैं पेभा इसमें मी जैजिए थिन स्कुर्ण ओन ओफ का काम कैसे करेगा वो लाइन हम ढोनके निकालते हैं कहाँ पर हमारा ओन ओफ का जो सिस्टेम है वह कहां से ऑपरेट हो रहा है वह हम निकालेंगे इसमें बोल्टेश जो स्विचिंग वाला बोल्टेश है वह हमें कहां से देना है आपको दिखाते हैं पहले हमने मिटर ले लिया है हमने इसमें स्टीरियो में लाइन दे दिया है यह पावर इसका ओन हो गया है है कि तो एक प्रॉप को हम ग्राउन पर रखते हैं अग्यार कि अग्यार कि डिसी बोल्टेश पर रख देते हैं कि तो यह वाला हो गया आपका इसमें 12 वूत आ रहा है तो यह ओन आफ होता है कि नहीं आं दुसकों यह ओन ओप नहीं होता ऐ कि प्रॉप डॉप बार्रा थॉट है यह वाला जब पॉइंट ह्ट है यह डायरेक्ट बारा भोल्प बोल्ट मतलब बारा बोल्ट के आसपास आ गया है इस पर देखते हैं 11.90 ठीक है यहापे नहीं है यह हमें इधर से मेल रहा है यह वाला पॉइंट है जो हम देखिए सुच अप करते हैं यह बोल्टेश चला गया फिर से हम सुच आउंद करेंगे आ गया ठीक है कि बड़िया से काम कर रहा है तो यह वाला पॉइंट हमारा पॉजिटिव में जाएगा जो कि हम एलम में देने वाले हैं कि एक तो हमारा सप्लाइ कानेक्शन हमने ढूंद के निकाला है और यह कनेक्शन हम इस तरफ से नहीं उस तरफ से देंगे यह वाला पॉइंट है यह किस पर आता है इस पॉइंट पर आना चाहिए हम देखते हैं कि यह देखिए यह भी चालू है बंद करते हैं कि यह देखिए बंद हो गया कि यह बंद हो गया अभी चालू करेंगे यह चालू हो गया है थीक है तो इस पर हम सप्लाइज देंगे जो एलम का हमें इंपूट देना है इस पॉइंट से हो जाएगा यह बंद कर लिया है तो यहां पर हम सोल्डरिंग कर लेंगे अब को दिखा नहीं होगा अच्छे से हम दिखा देंगे कर दो कर दो गया है वहा है तो कर दो दो में दो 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 कि अग्राइब तो इस प्रॉप्राइब प्रॉब प्रॉब यह उड़ कर दिया है ना लंबा नी चाहिए यह हो गया अभी हम इसमें ग्राउंड का कनेक्शन कर देते हैं कि यहां पर एक छेद है वहां से निकाल देते हैं उल्टा साइट से हम ग्राउंड दे देंगे अच्छा होगा यह वाला पॉइंट जो है यह ग्राउंड है और यह भी हमारा ग्राउंड ही है यह वाला ग्राउंड पॉइंट है हो गया हमने ग्राउंड इसमें दे दिया है तो दोस्तों हम अभी चिक करने वाले हैं इसका वोल्टेज हमें बराबर मिल रहा है कि नहीं है जो हमें आउटपूट वोल्टेज चाहिए इतना निकल रहा है ओन कर दिया है यह देखिए हमें बराबर फाइब बॉल्ट मिल रहा है ठीके दोस्तों यह हमारा फाइब बॉल्ट का जो हमने रेगुलेटर बनाया है यह हमें फाइब बॉल्ट दे रहा है तो आप इसको बंद करके देखते हैं यह पावर बंद होता है कि नहीं कि यह हमने बारा बॉल्ट बारा बॉल्ट मतलब फाइब बॉल्ट में लगा दिया है इसको बंद करते हैं कि देखिए बंद हो गया फिर से चालू करेंगे ठालवर गया कि यह हमारा फाइब बोल्ट का नेक्षन अमारा अभी मिसम मोडूल में देने वाली कि यह वाला होगर पजीटिव लाइन यह वाला होगर निगडिव आन सब्सक्राइब करते हैं कि पोजीटिव को पॉजीटिव में जोड देते हैं को और नेगडिव को हो नेगडिव में यह हो गया है तो यहां के हमें ॥्याल हिल ईह तूट सकता है तो यहां हमें थोड़ा हुआ गलू लगा देना है थोड़ा सा गलू दे देंगे तो यह सेक्यूर रहेगा अभी हम इसमें करने वाले है ओडियो कनेक्शन दोस्तों ध्यान से देखिएगा यह जो एक्स्ट्र वेयर है इसको काड़ देते हैं यह जोरुरत नहीं है तो ओडियो कनेक्शन हम पहां से देंगे देखिए आपको नजर आ रहा होगा यह छोटा सा एक आईसी है कि यह वाला आईसी में हमें इनपूट जो इक्व लेजर फंक्शन है वहां से इनपूट इसमें आता है देखिए यह वाला जो आईसी है अधा में मिलता है हम पहले आपको इसका जो इनपूट का साउंड है वो सुनाते हैं कि एक स्पीकर लगा के रखा हुआ है दूसरी तरफ हम लगा लेते हैं कि यह वह आमने ओन कर दिया है अ हुआ हो चुका है अब हम इनपूट चेक करेंगे एक सब्सक्राइब देखिए यह दोनों हमारा इनपूट है तो यहां पर हम इसका जो ओडियो कनेक्शन है वो कर देंगे कर देने के बाद आपको दिखाते हैं साउंड सुना करके इससे इसका साउंड क्वालिटी आ रहा है आपको जूम करके नजदिक से भी दिखाएंगे दोस्तों कि देखिए यह दोनों में हम आए हमें इनपूट ओडियो मिल रहा है जो यह वाला इसी से यहां पर आता है यह हमारा इक्विलेजर आइसी है जो हम बेस्ट्रेवल बोलेम बागरा कम करते है तो इस आइसी से कंट्रोल होता है यहां से जागर के इस आइसी पर निकलता है यहां पर होता है हेट का कनेक्शन तो यह हमारा पूरा कनेक्शन हो गया है तो इसको हम अभी टेस्ट करते हैं लाइन देखर गए यह परेवर वर्क कर रहा है कि नहीं हुआ हो यी है तो दोस्तो हमारा सब कुछ عمल और हो गया है तो हम इशमें अभी कहान सुनाइनगे आपको मिजिक सुनाइन के कैसा साूंडना रहा है तो दोस्तों हमें इसको पहले ओन करना है तो दिखे अभी इसमें हमने पाउर सप्पाई दे दिया है लेकिन ये ओन नहीं हुआ है तो अभी पाउर स्विच ओन करेंगे ये ओन हो गया है ठीक है तो ये Bluetooth कनेक्ट हो चुका है इसका जो Clay बटन है इसको दबाते हैं कि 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 विए साउंड आ गया है कि इसका जो से सी एल है मतलब इसमें बेस ट्रिबल वैलेंस राइगरा एड़स्ट कर सकते हैं कि ठीक है कि अधिया से काम कर रहा है यह बला वेस है कि यह वाला ट्रेडल है कि यह वाला लाउड है तो दोस्तो आज के लिए इतना ही थेंक यू परक Π餌 तोस्तोर सर दोस्तों टेना है